नमस्कार, आदाब, सलाम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे demelan cream के बारे में। बहुत ज़्यादा आज के टाइम में चल रही है, बहुत से लोग इसका यूज़ कर रहे हैं। आज की वीडियो में बात करेंगे ये कितने टाइम तक यूज़ करनी चाहिए, ये किस तरीके से आपको चेहरे पे काम करती है, कि इसका यूज़ क्या है, इसके इफ़ेक्ट क्या है, इसके side इफ़ेक्ट क्या है, ये किस तरीके से यूज़ करनी चाहिए, किन लोगों को ये अवॉइड करना चाहिए। तो आज की वीडियो में सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी, लेकिन उसके लिए आपको वीडियो पे पूरा बनना है, यानी कि पूरी वीडियो देखनी है। अगर पसंद आए तो लाइक करनी है और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। demelan cream जो है वो आपकी Skin Whitening cream है। ये आपकी स्किन को पील करती है। पील का मतलब होता है छीलना, यानी कि जो आपकी अपर लेयर होती है उसको ये हटा देती है और आपके टेक्सचर को इम्प्रूव करती है। जब आपका जो अपर लेयर है वो हट जाती है, उससे नीचे वाली आपकी सॉफ्ट स्किन आ जाएगी आपके सामने, यानी कि सॉफ्ट सॉफ्ट जो आपकी स्किन होगी उसका नेचुरली जो टेक्सचर होता है वो इम्प्रूव होता है। आपकी जो डैमेज स्किन होती है उसके मुकाबले डैमेज स्किन इसलिए हो जाती है क्योंकि धूप धूप पोल्यूशन के कारण आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा असर होता है, वो डैमेज होना शुरू होता है। जब वो हट जाती है तो नीचे वाली आपकी लेयर जो है, आपकी स्किन की लेयर है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी निकलती है, उसका टेक्सचर आपकी इम्प्रूव होता है। तो इसलिए कहा जाता है कि Skin Whitening है क्योंकि ये आपके स्किन को पील करती है। ये स्किन को पील करे बिना आपको गोरा नहीं करेगी। तो इसका मेनली काम स्किन को पील करना है। पील करते ही आपका जो है टेम्प टेक्सचर इम्प्रूव आ जाएगा। नेक्स्ट चीज़ जो इसके बाद में आती है वो ये आती है कि क्या ये क्या क्या वर्क करती है। पीलिंग करने का वर्क करती है, Skin Whitening कर देती है, आपके फेस पे जो निशान होगा उनको भी हटा देती है ये। बट आपके जो गहरे निशान होते हैं जो आपकी नीचे वाली लेयर तक पहुंच चुके होते हैं उनको ये नहीं हटाती। गड्ढों को ये भरती नहीं है, बट कुछ गड्ढों को ये छोटा कर देती है, यानी कि जो आपके ओपन पोर्सेज होते हैं उनको कहीं हद तक ये ठीक कर देती है। ठीक का मतलब ये है कि ये थोड़ा उसको इम्प्रूव कर देती है, बहुत अच्छा उस पर वर्क नहीं करेगी। इसको लगाने के बाद में आपको सनस्क्रीन का यूज़ ज़रूर करना है, क्योंकि आप सनस्क्रीन का यूज़ नहीं करेंगे तो आपकी जो सेंसिटिव स्किन है उस पर बहुत गंदा असर पड़ेगा। इसके अंदर है glycolic acid टेन परसेंट जो कि शुगर से निकलता है। ये मैंने इसकी वीडियो आपको पहले बता दी है। इसका मेनली काम स्किन को पील करना है। दूसरा है अर्बुटिक arbutin फाइव परसेंट, इसका काम रंग को निखारना है। kojic acid टू परसेंट, इसका काम आपको धूप से बचाना है। फंगस से निकलता है ये को, kojic acid, लालपन हो सकता है, यानी कि इसका जो side इफ़ेक्ट है kojic acid का वो रेडनेस दे देता है कभी कभी स्किन पे। आ, तो आप इसको इस तरीके यूज़ करते हैं। अच्छा, इसका वैसे दावा ये है कि Skin Whitening cream है, लेकिन मैंने यही बता दिया कि ये खुद Skin Whitening नहीं करती, सिर्फ आपकी स्किन को पील करती है, जिससे आपकी निशान हट जाते हैं। जो नीचे ले-, लेयर का जो कलर है आपका, वो कलर आपका आ जाएगा। रात को सोने से पहले इसका यूज़ करना चाहिए, कभी भी धूप के टाइम में या फिर दिन में इसका यूज़ ना करें। और रात को सोने से पहले इसका यूज़ करें, सुबह उठकर चेहरा धो लें और सनस्क्रीन का यूज़ ज़रूर करें। इस जब आप इसको यूज़ कर रहे हैं तो अदर क्रीम का यूज़ ना करें इसके साथ में। side इफ़ेक्ट इसकी यही हो सकते हैं कि आपका स्किन लाल हो सकती, ड्राई हो सकती है, जो परत उतरती है इसकी तो ज़्यादा वो कई बार मात्रा में उतर जाती है, तो इस वजह से ध्यान रखना है आपको, बहुत कम मात्रा में लगाना है और आँखों के पास से इसको लगाना नहीं है, बराबर मात्रा में पूरे चेहरे पर लगाना है। जब आपकी स्किन पील होनी शुरू हो जाए, अच्छी तरीके से पील हो जाए, तो इसको छोड़ देना है। सिर्फ जो असर करती है ये चार से छः हफ्ते के अंदर असर कर देती है, उससे पहले ये असर नहीं करती। और अवॉइड किन लोगों को करना है, जिनकी ड्राई स्किन है, सेंसिटिव स्किन है और जिनका कोई और ट्रीटमेंट चल रहा है, वो इसका यूज़ ना करें, उनको ये बहुत ज़्यादा हानि पहुंचा सकती है। इसको यूज़ करने से पहले आपको हमेशा टेस्ट करना है, पैच टेस्ट लेना है। वो आप अपने कान के पीछे थोड़ा क्रीम को लगा के चौबीस घंटे रखना है। अगर आपको लगे आपकी स्किन में कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो इसको मत यूज़ कीजिएगा। और इससे इसमें कहा जाता है कि एस पी एफ है, बट आपको धूप से बचना है, इसमें धूप में नहीं जाना है। तो यही था आज की वीडियो में, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, साथ में आपकी कोई रिक्वेस्टेड वीडियो है तो वो भी ज़रूर लिखिएगा। Thank you so much.